जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर दुष्यंत कुमार जी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। दुष्यंत कुमार जी का जीवन परिचय यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है, इनसे संबंधित वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। और Self Study Classes ऐप भी डाउनलोड कीजिए। यहाँ पर आपके लिए हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स, हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज बहुत ही कम दामों में आपके लिए उपलब्ध है। किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें हिंदी साहित्य आपसे पूछा जाता है तो self study classes app download कीजिए, जहां पर आपके लिए फ्री ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज उपलब्ध है। सप्ताह में दो दिन ये टेस्ट सीरीज आपके लिए फ्री करवाई जाती है। तो self study classes play store से डाउनलोड कीजिए और अपनी तैयारी में लग जाइए। दुष्यंत कुमार जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो देखिए, दुष्यंत कुमार का जन्म कब हुआ? क्वेश्चन नंबर एक है और महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा है, बताइए। तो आपका यहाँ पर बिल्कुल सही राइट आंसर है दुष्यंत कुमार जी का जन्म आपसे पूछा है तो आपका सही आंसर है उन्नीस सौ तैंतीस। आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर बी सही आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर दो आपसे पूछा है दुष्यंत कुमार का मूल नाम क्या था? क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर आपको यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर क्या होगा? दुष्यंत कुमार का मूल नाम क्या था? तो बिल्कुल सही आंसर होगा आपका यहाँ पर दुष्यंत कुमार त्यागी, विकल्प नंबर आपका एक सही आंसर होगा। दुष्यंत कुमार किस पत्रिका से जुड़कर अपना साहित्यिक जीवन प्रारंभ किया इन्होंने, किस पत्रिका से जुड़कर? तो क्वेश्चन नंबर तीन है नए पत्ते इंदु, नए पत्ते परिमल, मर्यादा जागरण, हंस सरस्वती। तो इन्होंने किस पत्रिका से जुड़कर अपना साहित्यिक जीवन प्रारंभ किया? तो आपका सही आंसर है नए पत्ते परिमल, आपका सही आंसर है विकल्प नंबर बी सही आंसर होगा। दुष्यंत कुमार साहित्य में मूल रूप से हैं, कथाकार हैं, नाटककार हैं, गजलकार हैं या फिर आलोचक हैं। दुष्यंत कुमार साहित्य में किस साहित्य में मूल रूप से क्या माने जाते हैं? तो क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर है गजलकार माने जाते हैं, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच पूछा है दुष्यंत कुमार कितने काव्य संग्रह प्रकाशित हुए हैं? दुष्यंत कुमार जी के चार, तीन, दो, एक। क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर बताइए, दुष्यंत कुमार के कितने काव्य संग्रह प्रकाशित हुए हैं? तो आपका सही आंसर है एक राइट आंसर है विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। दुष्यंत कुमार का काव्य संग्रह है साय में धूप, जर्द गुलाब, दुनिया रोज बनती है, मधुशाला। क्वेश्चन नंबर छह का आंसर बताना है, क्या होगा सही आंसर?
दुष्यंत कुमार का काव्य संग्रह पूछा है तो साय में धूप आपका सही आंसर है। साय में धूप बिल्कुल सही राइट आंसर है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पर पूछा है दुष्यंत कुमार का नाटक है साय में धूप, सूर्य का स्वागत, मसीहा मर गया, मन के कोण। क्वेश्चन नंबर सात का आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर सात है, महत्वपूर्ण है। दुष्यंत कुमार का नाटक है, ये आपसे पूछा है क्वेश्चन नंबर सात में। राइट आंसर है मसीहा मर गया, विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आठ आपसे पूछा दुष्यंत कुमार का लघु कथा संग्रह कौन सा माना जाता है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताइए क्या होगा सही आंसर। दुष्यंत कुमार जी का लघु कथा संग्रह है साय में धूप, सूर्य का स्वागत, मसीहा मर गया, मन के कोण। क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर है मन के कोण, विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। ये जो है इनका लघु कथा संग्रह माना जाता है। दुष्यंत कुमार का काव्य नाटक कौन सा है? क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर बताना। दुष्यंत कुमार का काव्य नाटक है हम बिस्पाई जन्म के, आवाज के घेरे, एक कंठ बिस्पाई, दोहरी जिंदगी। तो क्वेश्चन नंबर नौ है और आपका सही आंसर है एक कंठ बिस्पाई, इनका काव्य नाटक माना जाता है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। विकल्प नंबर ए आपका सी यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा है दस, इनमें से कौन सा दुष्यंत कुमार का उपन्यास नहीं है? नहीं पूछा है। आंगन में एक श्रद्धा, सॉरी आंगन में एक वृद्धा, छोटे छोटे सवाल, सबका अपना आकाश, सूर्य का स्वागत। तो यहाँ पर आपसे पूछा है उपन्यास नहीं है, नहीं उपन्यास पूछा है दुष्यंत कुमार जी का, तो राइट आंसर है अपना सब, सबका अपना आकाश, ये उपन्यास जो है दुष्यंत कुमार का नहीं है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या पूछा है तो देख लेते हैं। देखिए ये रहा क्वेश्चन नंबर ग्यारह, दुष्यंत कुमार जी का जन्म कहाँ हुआ था? बिलासपुर मध्य प्रदेश में, या मैनपुरी उत्तर प्रदेश में, राजापुर नवाड़ा बिजनौर उत्तर प्रदेश में, या फिर भिंड उत्तर मध्य प्रदेश में। तो यहाँ पर पूछा दुष्यंत कुमार का जन्म कहाँ हुआ, तो आपका सही आंसर है राजापुर नवाड़ा बिजनौर उत्तर प्रदेश में आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका बारह पूछा है साहित्यिक साहित्य के क्षेत्र में दुष्यंत कुमार ने किस नाम से लिखा है? दुष्यंत कुमार त्यागी, दुष्यंत कुमार परदेसी, दुष्यंत कुमार या फिर दुष्यंत परदेसी। साहित्य के क्षेत्र में दुष्यंत कुमार ने किस नाम से लिखा है? तो राइट आंसर है दुष्यंत कुमार परदेसी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है तो देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह है आपका यहाँ पर कि दुष्यंत कुमार मध्य प्रदेश के भाषा विभाग में सहायक संचालक पद पर कब तक नियुक्त हुए? तो ये आपको बताना है कब नियुक्त हुए, ये आपसे पूछा है कब नियुक्त हुए, तो आपका सही आंसर है उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर सही आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर चौदह पूछा है, हो गई है पीर पर्वत सी, हो गई है पीर पर्वत सी, अब तो पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से गंगा निकलनी चाहिए। पंक्तियों की रचयिता पूछा गया है, जो कि महत्वपूर्ण पंक्तियां आपसे पूछा गया है, यहाँ पर बताइए। हो गई है पीर पर्वत सी, अब तो पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। दुष्यंत कुमार की पंक्तियां हैं। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा, साय में धूप। काव्य का प्रकाशन वर्ष बताना है, क्या माना जाता है साय में धूप। तो आपका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी आपका सही आंसर है। उन्नीस सौ पचहत्तर बिल्कुल सही राइट आंसर, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर आपका सोलह है, एक कंठ विस्पाई काव्य नाटक का प्रकाशन वर्ष क्या माना जाता है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, एक कंठ विस्पाई काव्य नाटक का प्रकाशन वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ इकसठ। तो सोलह का सही आंसर है उन्नीस सौ चौंसठ आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, उन्नीस सौ चौंसठ राइट आंसर। इनमें से कौन सा उपन्यास दुष्यंत कुमार का नहीं है? आवाज के घेरे, टाटा प्रोफेसर या फिर आंगन के आंगन में एक वृद्ध वृद्धा या दोहरी जिंदगी। कौन सा उपन्यास दुष्यंत कुमार का नहीं है पूछा है, तो नहीं में आपका हो जाएगा टाटा प्रोफेसर आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा। लोकप्रिय गजलकार दुष्यंत कुमार का निधन कब हुआ? क्वेश्चन नंबर अठारह में बताना है। उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर में। तो इनका निधन आपसे पूछा है और बिल्कुल सही राइट आंसर होगा कि इनका निधन कब हुआ, तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में। उन्नीस सौ पचहत्तर में दुष्यंत कुमार जी का निधन हो गया था, तो विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर देखे लोकप्रिय गजलकार दुष्यंत कुमार जी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। कैसा लगा वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को कर लें लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। सेल्फ स्टडी क्लासेस आप डाउनलोड कीजिए, जहां पर हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स आपके लिए उपलब्ध है। हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज उपलब्ध है और यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज फ्री उपलब्ध है, तो इससे भी आप अवश्य जुड़ें। सेल्फ स्टडी क्लासेस आप डाउनलोड करना है आपको प्ले स्टोर से और अपनी तैयारी में लग जाना है। आज के वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।